हेलो गाज तो कैसे हैं आप सब लोग मैं फिर से आगे हैं आप लोगों के लिए एक नई अपडेट लेके तो यह अपडेट गेट से रिलेटेड है तो गेट 2020 का एक्जाम पोस्ट पॉंड होने वाला है या नहीं इसका कुछ स्टेट्मेंट आई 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 टी खड़कपूर की तरफ से आ रहा है तो उससे रिलेटेड अपडेट है तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर देना क्योंकि इसमें कोई भी कन्फ्यूजन वाले वीडियो नहीं होंगे आपको क्लिक बैट टाइप जो इन्फॉर्मेशन है वो ल आई आई टी खड़कपुर की स्टेटमेंट है आप यह देख सकते इसमें जीदा जीदा लिखाए गेट इक्जाम नौट एट भी पोस्टपॉंड एंड इट विल बेहल्ट यानि कि जो भी डेट पर किया गया था डिसाइड पहले ही उन्हीं डेट पर राइंज किया अब आई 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 टी खड़कपुर ने क्या बोला है अब यह देख लो उन्होंने बोला है यह आई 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 टी खड़कपुर सेड नो गेट अप्टी टेस्ट इंजीनियरिंग इस नौट पोस्ट पॉंड एट लिस्ट नौट एट ग्जाम बिल कंड़क्ट एज पर दा सेड्यूल यानि कि जो सेड्यूल में है उसी हिसाब से कंड़क्ट कराया जाएगा और क्योंकि आप लोगों ने पहले भी देखा होगा इसके कि जो भी स्टूडेंट कॉल कर रहे हैं आई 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 टी खड़कपुर के पास और वो उनको सीधा बताते हैं कि सर मैं क करोना पॉजिटिव हूं तो एक्जाम के टाइम पर मैं कैसे आऊंगा तो उनके ऑफिशल्स खुद बोलते कि अगर आप करोना पॉजिटिव तो आप घर से निकल ही नहीं सकते तो आप एक्जाम हॉल में आ कैसे सकते हो तो में सारी चीजें यह हैं सो मैंने यह बता दिया म सब को बूलना चाहता हूं कि एक्जाम पोस्ट पांड नहीं होने वाला आप लोग अपनी च्टडी को कंटिन्यू रखें वोक्षे और जो भी वीडियो वाइरल हो रहे हैं उनको देह की मैंने वीडियो बनाया तो मैं सब को बोलना चाहता हूं कि पोश्ट पॉंड नहीं ह होगा मैं अगर बोलों खुद का पॉइंट आप यू तो मुझे लगता कि एक परसेंट चांस है कि गेट का एकजाम पोस्ट पॉइंट होगा 99 परसेंट चांस है कि एड़ देट ही होगा यानि जिस टाइम पे होने वाला है उसी टाइम पे होगा आप बस अपनी स्टडी को डिस्टर्ब करके बस पोस्ट पॉइंट करवाने में लगे रह जाओगे आपका पूरा एक एर खराब होने वाला सो प्लीज यह मत करो थैंक यू वीडियो को लाइक कर देना